सब्सक्राइब करने वाले हम टीविया सेंट टॉर्क वन टॉनिटिफाइब एक एक राइड रिव्यू सो राइड रिव्यू से पहले एक बार बात कर लेते हैं कि और साथ में बताएंगे कुछ फीचर्स जो इसमें एड ओन हुए बीचिक्स मोडल में उन सब की बात करते हैं कि इसके बाद चलेंगे ÜZ उसके बाद चलेंगे हो टे से राइड रिव्यु पर में सिटाट करते हैं इसके पलहें हम फ्रेंट वील इसे फ्रेंट में ऑफ्रेंट कुमिल आपको मिल जाता है इसमें एक हैं ट्वेल इंचिस का ग्री standards का साथ नंग को मिलता हैं मैं टिलेषक प्रेंट फोग विद डैंपिंग सिस्टम यानि कि आपकी राइड बहुत ज्यादा कंफरेबल होने वाली इसके बाद रेक्स में आपको मिलता है तूट्वन्टी एमम का एक डिस्क ब्रेक जो काफी अच्छा है यह पैटल डिस्क ब्रेक है गर्म भी नहीं होती है डिस्क प् तो आपको मिलता है फ्रेंट में फुली LED हेडलाइट साथ में डे टाइम रेनिंग DRL इसके लावा आपको साइड में मिल जाएगा सूपर स्क्राइड एडिशन का एक लोगो बहुत प्यारा साथ में आपको ब्लैक पैंथर का लोगो मिल जागा यहाँ पर बात करें लेट स से काफी अच्छा है अगर बैक साइड की बास करें तो यहाँ आपको मिल जाता है टीवियस एंट और का एक 3D लोगो 125 CC जो एंजन की जो परफॉमेंस है वह यहां लिखी हुई है इसमें आपको मिलता है 1249 CC का एर कूल बीसिक्स कंप्लाइंट इंजन जो देता है 9.3 PS की प लगते हैं यह काफी अच्छा है सब आपको मैं इसकी डिगी और फ्यूल टेंक का इनलेट है कैसे बदा यह लेफ्ट करेंगे तो फ्यूल टेंक हमारे इस तरह से ओपन हो जाएगा और जो फ्यूल टेंक की जो कैपैसिटी है वह फाइप पॉइंट एक लीटर जो काफी और बी जो कुछ आप चार्ज करना चाहते हैं वह चार्ज कर सकते हैं साथ में आपको मिलता है ओवी यानी ओन बोर्ड डायगोनिसिक सिस्टम जो काफी हेल्प करता है सर्विस के वक्त इसके लावा इसमें अंदर काफी सारा स्पेस है मैं आपको समान है निकाल कर दिखा लेता हूं इसके लावा अपना कुछ भी समान लग सकते हैं काफी स्पेसियस यह जगह आपके लिए होने वाली है अगर बात करूँ में इसके सीट के तो क्वाइट कमफरेबल सीट है और बैक साइड की बैक में आपको मिलते हैं फायर दसे वाले कुछ इनलेट मिल जाते हैं जो सिफ शो के लिए और आपको मिल जाती एक फुली एलेटी बैक लाइट calendar जो एलीडेटी की बात कर आपको मिल को लग रहे हैं जो एल्डी नहीं नहीं नॉन्मानें लेकिन काफी खु कबिरते हैं इसके कि मिलने वाला है यहां है पार्किंग हधार लाइट जो इसकूटेश मेनया दौर शुरूआ उस में सब्जाने लगे अवह को किल स्वीच बटन नीचे सेल्फ का स्वीच मिल जाता है यह इनडीकेटर से और यहां पर हॉन जो बटन के आज पास का हिस्सा है वह भी बिल्कुल कार्बन फाइबर बॉड़ी की तरह बनाया गया है लेकिन यह प्लास्टिक में यह और काफी अच्छा लोग भी दे रहा है पूरा है वह चलता है यानि कि हम इससे सेटिंग कर सकते हैं जब आप एक एक एप होगी जो ट्रीवेस की उससे से कनेक्ट करेंगे अफसर फंक्षन मिल जाते हैं जो आपको पताता है हर एक चीज के बारे में तो पस्फपर्स मोड और स्टीट मोड और राइड स्टैट मोड आपको तीन मोड कंपनी प्रोवाइड गाते इसक लावा यह आपको ब्लूटूस कनेक्टिटी को अप्शन देता है इसमें आप और लास्ट वीकल पार्क की आप इसमें देख सकते हैं साथ में आपको एक लोगो भी मिलेगा नीचे जो आपकी फोन की बैटरी और सिगनल भी दिखाएगा इसदर आपको मिल जाता है फ्यूल की कैपस्टी आपका फ्यूल टैंक में कितना फ्यूल है आपको बताया था में सा हम भी यानि आप मोबाइल फोन से कनेक्ट कर लेंगे एक बार अपने मीटर को यानि अपने और को इसके बाद आप चाहां भी जाएंगे यह आपको राइट बाई राइड आपको दिखाता रहेगा आपको लेफ्ट राइड मोड़ना यह काफी अच्छी खुबसूरत है तो सबसे पहले आपको पता है तो साउंड की एक बाइक जैसा साउंड में आपको मिल जाता है जबकि एक स्कूर्टी है जो मुझे काफी इंप्रेसिव लगा सुकाइज चीट मोड में भी काफी अच्छी पावर में देखनों को मिल रही है और अगर बात करूं में कमफ़टेबल लेवल की तो सीट काफी कुशनिंग है और काफी कमफ़टेबल है यह और अगर बात करें पैर की तो काफी स्पेस में रहा गया आप देखने तेंक काफी स्पेस यहां बचा हुआ है इस तरह कुछ ढकी हुई नहीं है पूरा ओपन है जो एक स्पोटी लुक दे रहा है काफी अच्छी मुझे इसके अंदर अगर बात करें हैंडलिंग की तो काफी अच्छा और शौर्ट है और मेरे हैंड्स पी काफी अच्छे फिट आ रहे हैं जैसे मैंने एक्सिस माँ को बताया था लाज्स स्रिव्यू में उसकी हैंडलिंग भी कुछ ऐसी थी और लगबग सेम हैंडलिंग है दोनों के इनकी एंटार्क में जो तीन मोड दिये हैं स्ट्रीट स्पोर्स और राइड मोड इनका इसकी परफॉमेंस पर कोई फरक नहीं पड़ता याने इनकी टॉप स्पीड पर कोई लेना दना नहीं है इन मोड से इन मोड में जो आते हैं स्ट्रीट मोड जो है वो पहले से डिफॉल्ट होगी यापके बैस राइड होगी वह आपको यह मिल्टर में शोग करेगा तो ऐसा मस समझना आपके सब्सक्राइब में अच्छा देगी सब में हर एक मोड में जोसकी टॉप स्पीड है वो 95 किलो मेटर पर आवर है चाहे वो स्टीट मोड हो चाहे वो स्पोर्ट मोड हो इस बात को अब धिशान रखना अगर बात करूं में फुट स्पेस की तो काफी अच्छा स्पेस आपको देखने मिल रहा है आप बिल्कुल तो तक पैर यहां रख सकते हैं और ग्रिप बना हुई है पैर रखने के लिए स्पेसली जो काफी इंप्रेसिव मुझे लग रही है कितनी छोटे में यह मूर सकती है तो पहले देखने थे पीछे को याद हो नहीं रहा और रोड़ खाली है कि तो काफी अच्छा है आप एक छोटे से मोड में इसको मोर सकते हैं तो यह भी काफी अच्छी चीज मुझे लगी कि ब्रेक भी काफी इंप्रेसिव हैं और काफी अच्छा काम कर रहे हैं सो गाइज यह था राइट रिव्यू और मुझे कुल मुला कर स्कूटी काफी अच्छी लगी इंपैसिल लगी इसके रंग जो थे फिलाल करते हैं इसको आफ इसका मैंस्ट भी काफी सिंपल लगाना इतनी हैवी आपको नहीं लगेगी इवन जो गर्ल्स हैं वह भी प्यार से इसको स्टेंड पर लगा सकती हैं आपको यह कैसा लगा राइट रिव्यू मुझे कमेंट करके बताएगा साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक किसी वीडियो में ऐसी इंफोर्मेशन के साथ तो बबाए टेक केर ध्यान रखेगा अपना